लोगतंत्र का महापर्व शुरू हो चुका है और लोगतंत्र के महापर्व में जाती और धर्म की बात करने वाले लोग को लोगतंत्र में विश्वास नहीं है लोगतंत्र जनता के विश्वास को जीत करके आने बारे लोगों की जामात है और किसी भी धर्म पर किसी भी तरह का कटाक्ष या किसी भी जाती पर कोई प्रस्न उठाना ये उनकी सोच को दरसाता है उनके मानसिक्ता को दरसाता है और ऐसे लोग लोगतंत्र के हीताईसी नहीं है और इसी लोग किसी भी संबैधानिक पद के योग भी नहीं है सब्सेरिंग कब तक होने का उमीद है सब्सक्राइब होगा सक्षम नियक्तित्व निर्ने लेने में हर तरह से सक्षम है और उची समय पर यह निर्ने हो जाएगा सब्सक्राइब कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं उनको आभास करा दे कि क्या-क्या इनके समय में हुआ था कौन-कौन सा ग्रामा हुआ था सिपाही भरती गोटाला किसके रिजन में था कई यह इसे मामले उठे थे और कई तरह के नियुक्ति गोटाला के तो सबसे बड़ा मसिया के रुप में लोग इनको जान रहा है इनके पढ़िवार को यह क्यो भूल जाते हैं अरे आप परमानिक्ता के साथ बताईए कि कौन व्यक्तिन बहुर्व है आपके पास क्या सबूत है तो रित कारवाई होगी सरकार एक्सन नहीं ले तब प्रस उठाईए आपने कहा कि एक मंत्री बचा रहे हैं तो बताईए कौन मंत्री है क्या परमान है आपके पस नेता परतिपर्ष की सकरात्मक भूमिका निवानी चाहिए पूरी पर्मानिक्ता के साथ लोगों को भर माने का और सिर्फ खाना पूर्ती करने का खेल नहीं हो लालू जी के सभी परिवार के सदस राजिनीत में रहने का अधिकारी है क्योंकि वह पाटी ही परिवारबादी और बनसबादी है तो लागू नहीं होना चाहिए दुखे राश्ट के हित में हर समाज के हित में अमा भारती के धरती से प्यार रखने वाले सब लोगों को नागरिकता मिलती है इस पर किसी को आपति नहीं और आपत्ति करने वाले लोग ऐसे लोग क्या इस समाज के हिताइसी नहीं है ये उनके से पूछिये जाकर जनता का जनादेश NDA के साथ मिला था चचा भतिजा जनता के जनादेश में साथ क्यों नहीं थे जनता का जनादेश NDA को मिला था पिछले दरवाजे से आकर के सत्ता में भागिरदारी करने की जो मानसिक्ता थी फिर जनता के दबाव में चचा ने न कर दिया आज गिर NDA की सरकार है विहार के अंदर जनादेश के अनुसार सरकार है कोई NDA में नहीं है सभी को देश के प्रधानमंति नरंद्र मोधी जी के नित्चों में चुनाओ लजने वाले अपने को गरवानवित महसूस करते हैं जोकि एक नए राष्ट वाद की और भारत प्रवाइ से विल्च के एली पिल्च कर दो था कर दो दृट